एक बार गोतम बुद्ध कहीं परवचन दे रहे थे अपना परवचन खत्म गरते हुई उन्होंने आखिर में कहा जागो समय हाथ से निकला जा रहा है सभा खत्म होने के बाद उन्होंने अपने प्रिय शिश्य आनन्द से कहा चलो थोड़ी दूर घूम कर आते हैं आनन्द बुद्ध के साथ चल दिये अभी वे मुखे द्वार तक ही पहुँचे थे कि एक किनारे रुख कर खड़े हो गए परवचन सुनने आई लोग एक एक कर बाहर निकल रहे थे इसलिए भीड़ सी हो गई थी अचानक उन्वे से निकल कर एक स्री बुद्ध से मिलने आई उसने कहा तथागत मैं नर्त की हूँ आज नगर के सबसे बड़े सेट के घर मेरे नर्त्य का कारे करम पहले से तैथा लेकिन मैं उसके बारे में भूल चुकी थी आपने कहा समय निकला जा रहा है तो मुझे तुरंट इस बात की याद आ गई धन्यवाद तथागत उसके बाद एक डकैत बुद्ध की तरफ आया उसने कहा तथागत मैं आप से कोई बाच्छे पाऊँगा नहीं मैं भूल गया था कि आज मुझे एक जगह डाका डालने जाना था आपका उगदेश सुनते ही मुझे अपनी योजना याद आ गई बहुत बहुत धन्यवाद उसके जाने के बाद धीरे धीरे चलता हुआ एक बुड़ा वैक्ती बुद्ध के पास आया उस बुड़े वैक्ती ने कहा तथागत जिन्दगी भर दुनियावी चीजों के पीछे भागता रहा हूँ अब मोद का सामना करने का दिन नजदीक आता जा रहा है तब मुझे लगता है कि सारी जिन्दगी योँ ही बेकार हो गई आपकी बातों से आज मेरी आखें खुल गई आज से मैं अपने सारे दुनियावी मोह चोड़ कर निर्वान के लिए कोशिश करना चाहता हूँ जब सब लोग चले गए तो बुद्ध ने कहा देखो आनंद परवचन मैंने एक ही दिया लेकिन उसका हर किसी ने अलग-अलग मतलब निकाला जिसकी जितनी जोली होती है उतना ही धानवै समेट पाता है निर्वान प्राप्ति के लिए भी मन की जोली को उसके लायक होना होता है इसके लिए मन का शुद्ध होना बहुत जरूरी है